व्हाट्सएप दिन बर दिन और भी इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। तो व्हाट्सएप के ये ट्रिक्स एंड फीचर्स अगर आपने यूज़ नहीं किए तो व्हाट्सएप यूज़ करने का मज़ा ही नहीं आएगा। तो आइए कुछ यूजफुल एंड इंपॉर्टेंट ट्रिक्स बताता हूँ व्हाट्सएप के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन आपको नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो सबसे पहली ट्रिक के लिए सपोज आपको कोई कंफ्यूजन है, आपको आपके फ्रेंड्स को ये पूछना है कि आपको आईफोन 15 लेना चाहिए या फिर आईफोन 14 खरीदना चाहिए। आपको सिर्फ इन that के इतना ही करना है कि उस ग्रुप में आना है या फिर कोई चैट में आना है एंड यहाँ पे आपको क्लिक करना है प्लस पे एंड उसके बाद आपको एक पॉल क्रिएट कर लेना है। यहाँ पे आपका क्वेश्चन पूछना है एंड यहाँ पे उस बंदे को ऑप्शन दे देने हैं, या फिर अगर ग्रुप की बात करो तो उस ग्रुप में जो भी लोग हैं वो वोट कर पाएंगे एंड आपको आपका डिसीजन लेने में हेल्प हो जाएगी। नेक्स्ट फीचर के लिए बाहर आएंगे एंड थोड़ा सा ऊपर जैसे ड्रैग करेंगे सर्च बार के बाजू में अब आपको एक फिल्टर का ऑप्शन मिल जा रहा है। जैसे इस पर आप क्लिक करोगे तो जो भी अनरेड मैसेजेस है सिर्फ वो ही आपको दिखेंगे एंड जैसे कोई भी मैसेज आप पढ़ लेते हो उसके बाद वो चैट यहाँ से हट जाएगा। अब से फॉर एग्जांपल किसी को अपना आधार कार्ड सेंड कर रहे हो या फिर कोई भी ऐसा पिक्चर या फिर वीडियो सेंड कर रहे हो जो आइडियली आप चाहते हो वो कोई स्क्रीनशॉट ना ले ले या फिर उस वाले पिक्चर को कहीं सेव ना कर ले, तो ऐसे में इसको सेंड करने से पहले यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल रहा है जहाँ पे वन लिखा हुआ है, इसके ऊपर आपको टैप कर लेना आपकी प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी मेंटेन करने के लिए। अब होगा ये कि जैसे आप इसको सेंड करोगे अब तो सामने वाला पर्सन इस पिक्चर को ओपन तो कर पाएगा, देख भी पाएगा, लेकिन इसका स्क्रीनशॉट नहीं ले पाएगा। तो जैसे यहाँ पे स्क्रीनशॉट में क्लिक करता हूँ, यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है स्क्रीनशॉट ब्लॉक्ड। यहाँ तक एक बार ये पिक्चर इसने एक्सेस कर लिया होगा, उसके बाद अगेन इस पिक्चर को एक्सेस नहीं कर पाएगा। अब आगे बढ़ने से पहले आज के स्पॉन्सर की बात कर लेते हैं। क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ कि कोई फोटो या फिर वीडियो या फिर कोई ऑडियो रिकॉर्डिंग या आउटलुक मेल की फाइल्स या फिर कोई भी फाइल करप्ट हो चुकी है एंड उसको जब आप ओपन करने की ट्राई करते हो तो या तो वो ओपन नहीं होती है या फिर अगर ओपन होती है तो वो वीडियो प्ले नहीं होता है। तो एक पेड सॉफ्टवेयर है जो कोई भी करप्ट फाइल्स को रिपेयर कर सकता है। सॉफ्टवेयर का नाम है Wondershare Repairit, जो हमारे इस वीडियो का स्पॉन्सर है। तो सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे क्लिक करके आपको इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर देना है। नेक्स्ट जो भी आपकी करप्ट फाइल है उसको आपको यहाँ पे ऐड करना है एंड सिंपल आपको इस पे रिपेयर पे क्लिक करना है। तो जो भी करप्ट फाइल होगी वो ये सॉफ्टवेयर बड़ी आसानी से रिपेयर करके देगा। अब अगर आपके पास कोई भी ओल्ड फोटोज है या फिर ऐसे फोटो जो स्क्रैच हो चुके हैं, जिसके कलर्स इतने सही नहीं आ रहे, जो ब्लरी हो चुके हैं, तो उनको शार्पन करने के लिए, उनके कलर्स को एनहांस करने के लिए एज वेल एज उनके स्क्रैचेस को रिमूव करने के लिए एक ऑनलाइन टूल है इसी कंपनी का, जिसकी लिंक अगेन आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, जहां पे आके आपको उस वाले पिक्चर को अपलोड कर देना है एंड जैसे आप उसको रिपेयर करोगे तो जो भी ओल्ड फोटो है एनहांस हो जाएगा। एक और बढ़िया टूल है इसी कंपनी का जिसका नाम है AI photo colorization. That is, अगर आपके पास कोई भी ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर है, आपको सिर्फ इस वाले पेज पे आना है एंड उस पिक्चर को अपलोड कर देना है। तो जो भी ब्लैक एंड व्हाइट पिक्चर होगा उसको कलराइज भी करेगा एज वेल एज रिपेयर भी करेगा। अगला जो फीचर है बहुत ही इंपॉर्टेंट है व्हाट्सएप में एंड उसके लिए हम आएंगे सेटिंग्स में। नेक्स्ट हमको क्लिक करना है प्राइवेसी एंड आपको ऑल the way नीचे आना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा एडवांस का एंड यहाँ जाके आपको protect IP address in calls को ऑन कर देना है। तो इसे हो गया कि जब भी आप कोई व्हाट्सएप कॉल पे होंगे आपका IP address as well as आपका जो लोकेशन है वो ट्रैक नहीं कर पाएगा कोई भी। हाँ, एक दिक्कत ज़रूर है दैट इसको ऑन करने से आपकी कॉल क्वालिटी थोड़ी सी रिड्यूस ज़रूर हो सकती है। नेक्स्ट यहीं पे प्रिवेसी के अंदर आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है, that is screen lock. तो अगर आप रिक्वायर फेस आईडी को यहाँ पे ऑन कर देते हो, नेक्स्ट टाइम जब भी व्हाट्सएप ओपन करोगे आपके फेस आईडी के बिना ये व्हाट्सएप ओपन नहीं होगा। तो अगर आपके आसपास कोई ऐसे लोग आपका व्हाट्सएप चेक करते रहते हैं तो ये ऑप्शन आपको ज़रूर एनेबल कर लेना चाहिए। नेक्स्ट अगेन आते हैं प्रिवेसी में एंड यहीं पे आपको एक और ऑप्शन मिल रहा है प्रिवेसी चेकअप। अब ये चीज़ आपको ज़रूर चेक कर लेनी है, that is आपको स्टार्ट चेकअप पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको एक एक करके सारे एलिमेंट्स चेक कर लेने हैं। जैसे कि choose who can contact you में आने के बाद साइलेंस अननोन कॉलर्स को ऑन कर सकते हो यहाँ पे आके। Add more privacy to your chats पे क्लिक करके यहाँ पे कोई भी डिफॉल्ट मैसेज टाइमर भी सेट कर सकते हो। That is अगर आपको डिसअपियरिंग मैसेजेस चाहिए तो वो आप यहाँ से सिलेक्शन कर सकते हो। तो एक एक चीज आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ तक कि बैकअप भी आपके एनक्रिप्टेड कर सकते हो यहाँ पे आके। अब नेक्स्ट सेटिंग्स में आके अब आप अपना अवतार भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो आपका अवतार क्रिएट करने के लिए आपका पिक्चर आपको क्लिक करना है, आपके फेस से मिलता जुलता एक अवतार ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्रिएट होगा, जिसका आप आउटफिट चेंज कर सकते हो, यहाँ पे लिप्स चेंज कर सकते हो, नोज चेंज कर सकते हो, आईवेयर चेंज कर सकते हो, कैप चेंज कर सकते हो। तो जो भी चेंजेस आपको चाहिए वो आप यहाँ पे आके सेव कर सकते हो। एंड एक बार आपका अवतार यहाँ पे क्रिएट हो गया होगा, उसके बाद फॉर एग्जांपल ये वाले चैट में आता हूँ एंड यहाँ पे स्टिकर्स में आता हूँ। अब आपको यहाँ पे अवतार का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपके अवतार का एक स्टिकर आप यहाँ से सेंड कर सकते हो। नेक्स्ट चीज जो आप कर सकते हो उसके लिए आपको यहाँ पे आना है अपडेट्स में। तो अपडेट्स में आने के बाद आपको ऑल the way नीचे आना है एंड यहाँ पे आपको चैनल्स का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप एक्सप्लोर मोर पे जैसे क्लिक करोगे, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू करोगे, यहाँ पे आपको बहुत सारे डिफरेंट चैनल्स देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप कोई फेवरेट कंपनी को फॉलो करना चाहते हो या फिर कोई सेलिब्रिटी को फॉलो करना चाहते हो तो उन चैनल्स को यहाँ पे आके फॉलो कर सकते हो। अब अगेन यहाँ पे चैट में आते हैं एंड यहाँ पे कोई पिक्चर सेंड करने की कोशिश करते हैं। तो ये वाला पिक्चर मेरे को सेंड करना है, जैसे ये पिक्चर मैं सिलेक्ट करूंगा अब आपको एचडी का ऑप्शन मिल जा रहा है। तो एचडी पे क्लिक करने के बाद अब आप स्टैंडर्ड क्वालिटी की जगह पे एचडी क्वालिटी में सेंड कर सकते हो उस पिक्चर को एंड ये सेम चीज वीडियो में भी काम करेगी। अब यहीं पे चैट में आप स्टिकर्स में जैसे आओगे, अगेन हम यहाँ पे स्टिकर्स पे क्लिक करेंगे, अब आपको प्लस का एक आइकन मिल जा रहा है। अब जो भी स्टिकर्स का कलेक्शन आप ऐड करना चाहते हो वो आप यहाँ से आके डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ तक कि अगर आपको कोई ऐसे स्टिकर्स चाहिए जो इस लिस्ट में नहीं है तो डिस्कवर स्टिकर ऐप्स में क्लिक करके आप ऐप स्टोर से कोई ऐप डाउनलोड भी कर सकते हो। अब अगर आपने कोई भी मैसेज सेंड किया है एंड अगर आपको उसको एडिट करना है तो यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना होगा आपको एंड यहाँ पे आपको एडिट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। एंड अब जो भी गलती आपने की है आपके मैसेज में या फिर आपकी गर्लफ्रेंड को आपने कोई ऐसा मैसेज भेज दिया है जो आपको नहीं भेजना चाहिए थी या फिर कोई और के लिए वो मैसेज था, तो यहाँ पे आके आप एडिट भी कर सकते हो। लेकिन आपको याद इतना ही रखना है कि अप टू 15 मिनट्स वो मैसेज को आप एडिट कर पाओगे। अब नेक्स्ट हम सबको एक दिक्कत बहुत फेस होती है, अगर हमको पिक्चर्स या फिर कोई फाइल्स ट्रांसफर करनी हमारे फोन से लेके हमारे लैपटॉप या फिर कंप्यूटर पे, तो ऑफकोर्स अगर आपके पास आईफोन एंड मैकबुक है तो आप एयर ड्रॉप तो कर ही सकते हो, लेकिन यहीं पे आपको एक और ऑप्शन मिल जा रहा है। तो जैसे आप इस पेन आइकन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको मैसेज योरसेल्फ का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पे टैप करने के बाद कोई भी पिक्चर आप खुद को सेंड कर सकते हो, या फिर अगर कोई मैसेज आपको नोट डाउन करना है, कोई नोट्स लिखनी है, कोई रिमाइंडर्स लिखने हो, सब आप खुद को मैसेज कर सकते हो। एंड सेम व्हाट्सएप आपके कंप्यूटर पर आप इंस्टॉल करके वहां से जाके वो फाइल को डाउनलोड भी कर सकते हो। अब से फॉर एग्जाम्पल आपकी गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड या फिर बहन या फिर भाई आपका फ़ोन हर बार चेक करता रहता है, आपके व्हाट्सएप में आता रहता है। अब ऐसे में आप ये चाहते हो कि ये वाला स्पेसिफिक जो चैट है वो मेरे को उसको नहीं दिखाना है, तो यहाँ पे इस चैट में आने के बाद सबसे पहले जहाँ पे नाम लिखा वहाँ पे मेरे को टैप करना है। अब नेक्स्ट यहाँ पे चैट लॉक का ऑप्शन मिल जा रहा है, इसके ऊपर टैप करने के बाद अब इस चैट को आप लॉक कर सकते हो, तो फेस आईडी के थ्रू ऑथेंटिकेट हो जाएगा एंड आप देख सकते हो वो चैट यहाँ पे कंप्लीटली हट चुका है। लेकिन अगर आपको वो चैट को एक्सेस करना है तो यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर ड्रैग करना होगा ना, आपको ऑप्शन मिल जाएगा लॉक्ड चैट्स का, जिस पे टैप करने के बाद आपके फेस आईडी के थ्रू ऑथेंटिकेट होगा एंड अब जाके वो मैसेज को आप एक्सेस कर पाओगे। फाइनली एक चीज बहुत ही बढ़िया हुई, that is अगर आप कोई ग्रुप के मेंबर हो एंड अगर उस ग्रुप को आप लीव करते हो, तो अब तक ये होता था कोई भी ग्रुप को आप जैसे लीव करते हो तो पूरे ग्रुप में ढिंडोरा पीट जाता था, सारे मेंबर्स को पता चल जाता कि आपने वो ग्रुप छोड़ दिया है। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। अब अगर आप कोई भी ग्रुप को एग्जिट करते हो तो सिर्फ ग्रुप के एडमिन को पता चलेगा, बाकी मेंबर्स को पता नहीं चलेगा। एंड आखिरी जो ट्रिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, हम आएंगे सेटिंग्स में एंड यहाँ पे हम आएंगे चैट्स में। चैट्स में आने के बाद आपको करना इतना है कि सबसे पहले इंस्टेंट वीडियो मैसेजेस को यहाँ पे आके ऑन कर लेना है। अब हम आएंगे चैट में एंड इस चैट के अंदर जहाँ पे आपको माइक दिख रहा है, यहाँ पे जैसे आप एक बार टैप करोगे ये कन्वर्ट हो जाएगा एक वीडियो मैसेज में। तो अब आप ऑडियो मैसेज के साथ साथ वीडियो मैसेज भी सेंड कर सकते हो। एंड यहीं पे स्टोरी खत्म नहीं होती, तो जैसे आप कोई भी वीडियो मैसेज सेंड करोगे तो बहुत बढ़िया तरीके से राउंड सर्कल में आपका वीडियो मैसेज अब सेंड हो जाएगा एंड इसका लेआउट बहुत ही बढ़िया दिखता है। एंड सामने वाला पर्सन इसी मैसेज पे टैप करने के बाद जब भी इसको व्यू करेगा तो वो सर्कल बड़ा हो जाएगा एंड बाद में अगेन नॉर्मल साइज पे आ जाएगा। तो इनमें से एक भी ट्रिक अगर आपको पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करिए। चैनल पे पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।